आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, हमें क्वेश्चन में दिया गया है कि यदि एक व्यक्ति को अस्सी रुपये में नब्बे कलम बेचने पर बीस परसेंट की हानि होती है तो बीस परसेंट का लाभ कमाने के लिए नब्बे कलमों को विक्रय मूल्य क्या होना चाहिए, ये हमें निकालना है। से हम तो यहाँ से हम नब्बे कलमों का विक्रय मूल्य निकालते हैं। तो अगर इसे आप फॉर्मूले से करोगे तो बहुत लंबा हो जाएगा। अगर आपको एग्जाम में जल्दी से क्वेश्चन सोल्व करना है तो आप सिंपल मेथड अपनाइए। यहाँ पे लिख दीजिए कि अस्सी रुपये अस्सी रुपये पर आप कितनी कलमों को बेच रहे हो, तो वो जितने की बेच रहे हो आप वो ऊपर लिख दो। नब्बे कलमों को आप अस्सी रुपये में बेच रहे हो, तो इससे आपको हानि या लाभ कितना हो रहा है, बीस परसेंट की आपको हानि हो रही है। तो आपका ये सौ रुपये पर आपको बीस परसेंट की हानि हो रही है, तो मतलब ये अस्सी आप यहाँ पे लिख दो बराबर। यहाँ पे हमें क्या कहा गया है आगे कि बीस परसेंट का लाभ कमाने के लिए नब्बे कलमों का विक्रय मूल्य क्या होगा। तो बीस परसेंट का लाभ, अब यहाँ तो ये आपका बीस परसेंट हानि हो रही थी इसलिए सौ पे अस्सी हो गया था, लेकिन यहाँ पे आपको लाभ कमाना है, एक बीस परसेंट का लाभ कमाना है, तो यहाँ पे आप लिख दो बीस परसेंट का लाभ कमाना है तो सौ पे एक सौ बीस हो जाएगा, सौ का एक सौ बीस हो जाएगा, बीस परसेंट लाभ कमाना है तो। अब नब्बे कलमों का विक्रय मूल्य, कल में तो वही है नब्बे ही इस बार भी, लेकिन जो यहाँ पे अपन अस्सी रुपये में बेचे थे, अब यहाँ पे वो पूछा हमसे कि कितने में बेचोगे कि आपको एक बीस परसेंट का लाभ हो जाए, तो जितने में बेचोगे उसको एक सौ रुपये में बेचेंगे, मान लो एक सौ रुपये मान लो इसको। तो ये आपको ये समझ में आ गया होगा आसानी से। एक बार और मैं आपको समझा देता हूँ कि अच्छे से कि अस्सी रुपये में आप नब्बे कलमों को बेच रहे हो तो आपको बीस परसेंट की हानि हो रही है, तो बीस परसेंट की हानि हो रही है मतलब सौ पे बीस की मतलब अस्सी बराबर। उसने आगे क्या कहा है कि नब्बे कलमों को, ये जो ऊपर है ये वस्तु रहेगी हमारी, यहाँ भी ये नब्बे वस्तु थी, यहाँ भी ये हमारी वस्तु है, तो नब्बे कलमों को आप कितने रुपए में बेचोगे, एक सौ रुपये में, कि आपको बीस परसेंट का लाभ हो जाए। तो यहाँ पे आपको ये नीचे सौ कॉस्ट प्राइस रखनी है, उसके ऊपर आपको जितना लाभ हो रहा है बीस परसेंट लाभ कर, करना है तो एक सौ बीस कर दो। यहाँ पे हमने बीस परसेंट हानि हुई थी तो यहाँ पे हमने अस्सी कर दिया था। तो अब इसको सोलो कर लो यहाँ से। तो हम देख लेते हैं कि यहाँ से क्या क्या कट रहा है, ये दोनों चीज़ें बराबर आएगी क्योंकि जो कॉस्ट प्राइस है वो अब यहाँ पे अस्सी लिया, यहाँ एक सौ रुपये, इन दोनों को बराबर रख दो। तो यहाँ से जो जो कट रहा है उसको काट दो, ये सौ है तो यहाँ से ये सौ काट दो। अब यहाँ से ये अस्सी कट रहा है तो ये अस्सी से अस्सी काट दो। अब यहाँ से ये नब्बे है तो ये नब्बे से आप यहाँ से ये नब्बे काट दो, बराबर है तो ये नब्बे से नब्बे कट जाएगा उधर से। अब यहाँ पे हमारा क्या बचा, तो इधर तो बचा हमारा वन, वो उधर बचा एक सौ बीस बटे एक्स रुपये। तो यहाँ पे हम निकाल लेते हैं, ये एक्स जो है ये इधर आएगा तो यहाँ पे हमें क्या मिल जाएगा, एक्स बराबर एक सौ बीस।
तो यहाँ पे एक सौ, एक्स बराबर एक सौ बीस रुपये हमारा आ गया। मतलब ये एक हमने क्या लिया था, कितने पे बेचे, यहाँ पे भी देखो अस्सी रुपये लिया था हमने, अस्सी रुपये पे हम नब्बे कल में बेच रहे थे। उसी तरह एक सौ रुपये पे हम नब्बे कल में बेच रहे थे, तो एक की वैल्यू हमारी क्या आ गई, एक सौ बीस। वही हमें, यही हमें निकालना था कि हम नब्बे कलमों को कितने पर बेचे कि हमें एक सौ बीस का फ़ायदा हो जाए, तो हमें एक सौ बीस पर बेचेंगे नब्बे कलमों को ताकि हमें एक सौ बीस का फ़ायदा हो जाए। ये ऑप्शन नंबर डी में हमारा आंसर दे रखा है। ये देखो आप तीन स्टेप में आपका आंसर आ गया, मतलब इसको आप बहुत जल्दी से क्वेश्चन सोल्व कर ले कर सकते हो अगर आप इस विधि को अपनाओगे तो। धन्यवाद।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।